तो फू बहुत करते हैं चीड नूरौ फोकि बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूंगा वह वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने 4K भी ट्राइ करना है आप कर सकते हो अगर आपने गेमिंग करने हैं हाई ग्राफिक प्राफिक पी अग पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ते हो आप डिल्ब होने वाला है आगर आप आप ने और यह आपने ऑनलायन mask हो, प्ल्स अगर आप इसा creator काम करना करना प्रोग्रामिंग करना कोडिंग करने है उसके बाद वही अगर आपने कोई वी stopped virtue यूज़ करना है तो बात करते हैं सीधा नमबर फो की नमबर फो की बात करें नमबर फो पर यार मैंने रखा है MI Notebook Horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूँ कि इनकी build quality प्लस इसका design वो बहुत ज़्यादा इसको suit करता है प्लस MI brand प्लस अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको keyboard पे ज़्यादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है विक्रस आपको trackpad और touchpad यह हुआ है वो बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके display quality बहुत अगड़ी है आप कर सकते हो विक्रस आपको graphic card की बात करूँ आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते I5 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बदा देता हूँ थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं तो यह display की बातों को 14-inch full HD display मिल जाती जो कि anti-glate display प्रोसासर की बातों को I5 10th generation के साथ मिल जाता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती graphic card की बात करूँ आपको NVIDIA MX350 2GB देखने को मिल जाता है तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया MI notebook horizon की अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैंने इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आजाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो अगर आपको कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार अगर आपको इतने ही मतलब सही लगती है तो आप इसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM नहीं सही आपको कोई काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए अगर आपको 32GB RAM चाहिए तो आपके लिए यह laptop बिलकुल भी नहीं बना इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अगड़े specification में आपको बताते हैं सीधी बात करते हैं specification की तो यह display की बातों को 40-inch Full HD plus display मिल जादी जो की iPass panel display प्रोसेसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है साथ HDD की speed बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो है तो उसको यार आदा गंटा चालिस मिन ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data आप ज्यादा transfer करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूँ आपको नवीड है G4 MX 350 देखने को मिलेगा उप्रेणी सेस्नों की बातों को विंटो 10 मिल जाती है बैंटरी लाइफ की बात करूँ आपको 8 hours का बैंटरी लाइफ परवाइड कर देता है के लिए चाहिए स्टोडन्ट हो पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर programming करने है coding करने है कोई heavy software यूज करने है वीडियेटिंग करना चाहते हो या gaming करना जाते हो आप इस पर गर सकते है आपको 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है जिसको आप upgrade कर जाते हो 16 GB तक अगर आपने वीडियो एट्टिंग करने हैं तो भई मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16 GB RAM के minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो तो मैं आपको बता देता हूँ दो laptop के बारे में मैं बात करूँ Acer NETRO 5 की सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको ऑफिस पर के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है gaming करना है video editing करना है आपके लिए बैस होने वाला इस से इस से नीट्रोफाइब स्वरी पहले मैं कल तो बोली लगा था आपके लिए बैस हो सकता है इस से नीट्रोफाइब आप जा सकते हो इस से नीट्रोफाइब क यह डिश्पले की बातों को 50.60 फुल एश्टि प्लस डिस्पले मिल जाती जो की 16 रिफ्रेश्ट गे साथ आती तो 16 रिफ्रेश्ट यार एवरेज डिस्पे होती है इतना तगरा भी क्या सकता है इतना इसको गलत भी नहीं कहा सकता है इस तीज को आप द्यान में रखना पर प्लस आपको fingerprint वगार भी देखने को मिलेगा बैंटरी की बात करूं आपको सेवन आवस का बैटरी बैकप प्रवाइड कर देता है प्राइज की बात करूं इसका प्राइज आपको पचास हजार से लेके फिफ्टी फू थाउजन के बिटर में इस से इस सब्सक्राइज को मिल जाती है अपको 32 GB तक कर सकते हो प्लस आपको फाइज देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 5604 GB मिल जाएगा उप्रेंटरी की बात करूं आपको सिक्स आवस का बैकप पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको फिफ्टी सावन थाउजन के बज़ लैप्टाप बहुत अगड़े होने वाले अगर आप एक्स्टा थोड़ा सा भी पी कर सकते हो तो आप एसर निट्रो फाइब के और जा सकते हो अगर आपको गेमिंग डिजाइन नहीं चाहिए तो इस सब्सक्राइब हो सकता है अगर मतलब अगर आपका बज़िट पचास तगड़ा कर रहा है लेकिन अगर आपका बज़िट फॉरी फाउट से लेगे फिफ्टी फाउट हो जाता है इस रेंज में एसर लैप्टाप बहुत ज्यादा तगड़े हैं तो यार अभी मैंने आपको टॉप फूर लैप्टाप बता दिया जो कि आपके लिए पोफेट होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खतम अगर आपको मेरी पेच्छे लगी यार वीडियो को लाइक करदना कमेंट करदना शेर करदना दोस्तों को बेतना दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना उनको भी कहा दना कि चानको गदर सब्सक्राब वीडि